Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. आज के सेशन में देखिए हम बैंकिंग के पोर्शन को शुरू कर रहे हैं। इसके अंदर बैंकिंग की हिस्ट्री, आरबीआई पहले कर चुके हैं हम। इसके अंदर आरबीआई के अलावा जो बैंकिंग की चीज़ें हमें समझनी है हम उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। आप लोगों ने फिस्कल पॉलिसी समझ लिया होगा, आप लोगों ने नेशनल इनकम अकाउंटिंग की वीडियोस देखी होंगी। अभी हम बैंकिंग के पोर्शन को शुरू कर रहे हैं। जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सब चीज़ें जो है हम यूट्यूब पे करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, parcham classes आप लोगों के लिए SSC जीए का कोर्स लेके आया है। आप में से अगर कोई भी SSC जीए की तैयारी करना चाहता है जिसके अंदर history, economics, polity, geography, science, static GK सब कुछ कवर अगर आप लोगों को करना है तो आप लोग हमारे कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ इकॉनमी पढ़ना चाहते हो मुझसे तो जीरो से लेके हाई लेवल तक की इकॉनमी आप लोग कर सकते हो। ये एक अलग से बैच parcham classes पे चल रहा है। दोनों ही कोर्सेज पे अगर आपको टेन परसेंट का एक्स्ट्रा ऑफ चाहिए then use code Payal ten, कोई स्पेस नहीं है पायल और टेन के बीच में। ये दस प्रतिशत वाला जो कोड है ये SSC जीए के कोर्स पे और SSC इकोनॉमी के कोर्स दोनों के ऊपर एप्लीकेबल होगा, ठीक है। अगर आप लोग टेस्ट देना चाहते हैं तो parcham classes आप लोगों के लिए SSC टीयर वन के टेस्ट सीरीज को भी लेके आया है। अगर आप लोग एनरोल करना चाहते हैं, अपनी तैयारी को पैमाना देना चाहते हैं कितनी तैयारी आपकी हुई है, आप लोग हमारी टेस्ट सीरीज में एनरोल कर सकते हैं। तो समझते हैं कि बैंक क्या होते हैं, क्यों इन बैंकों की जरूरत पड़ी, ये बैंक नहीं थे तो क्या था और आ गए तो क्या हो गया, ठीक है। इन सब चीजों के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बैंक का सिग्निफिकेंस हम समझेंगे, अपना वही तरीका पुराना, पहले लेमन टर्म्स में समझेंगे, फिर उसके बाद हम लोग स्लाइड्स पे चलेंगे। तो देखो क्या होता है, ये बैंकों की जरूरत क्यों पड़ी, पहले तो इसको समझो। एक होता है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, उत्पादन के कारक हिंदी में कहते हैं फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है। फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का मतलब क्या होता है, इस दुनिया में आपको पिन से लेके प्लेन तक कुछ भी अगर बनाना है, कुछ भी का मतलब कुछ भी बनाना है, पिन से लेके प्लेन तक, आपको चिप्स का पैकेट बनाना है, आपको टी शर्ट बनानी है, आपको एरोप्लेन बनाना है, आपको शिप बनाना है, आपको किन किन चीजों की जरूरत पड़ेगी जिसके बिना आपका कोई भी काम, कोई भी चीज नहीं बन सकती, उसको फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कह रहे हैं। और ये क्या क्या है, ये सबसे पहले तो लैंड। मान लीजिए आपको चिप्स बनानी है, आपको लेज के पैकेट्स बनाने हैं, तो आप सबसे पहले तो जमीन यानी कि लैंड खरीदोगे, ठीक है, जहां पे आपकी फैक्ट्री लगेगी। उसके बाद आपको फैक्ट्री को मेंटेन करने वाले के लिए लेबर चाहिएगी। अब लेबर के साथ खाली लेबर से भी कुछ नहीं होगा, लेबर किसकी काम करे, किसकी साफ सफाई करे, मशीनों की, यानी कैपिटल चाहिएगा, पैसा चाहिएगा, पूंजी चाहिएगी इन्वेस्टमेंट करने के लिए। और फिर आपको काम करने का तरीका पता होना चाहिए, कोई काम कैसे होगा, यानी एंटरप्रेन्योरशिप चाहिए, ठीक है, एंटरप्रेन्योरशिप चाहिए। ये चार चीजें जो हैं ये क्या कहलाती है, ये फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कहलाती है।
आपको कुछ भी बनाना है, आपको एक कुछ भी छोटी सी सुई भी अगर आपको बनानी है तो आपको सबसे पहले जहां बनाओगे जमीन चाहिएगी, आपको गेहूं उगाना है, खेती के लिए पहले तो जमीन चाहिएगी ना, हाथ पे थोड़ा ना हम बीज बो, बो देंगे। तो सबसे पहले तो लैंड चाहिएगा, फिर लेबर चाहिएगा, किसान भाई हमारे, फिर उसके बाद आपको वहां के लिए ट्रैक्टर चाहिएगा, मशीनरी चाहिएगी, ठीक है, और फिर आपको दिमाग भी लगाना पड़ेगा कि कौन से सीजन में मुझे कौन सी फसल बोनी है। तो इस तरीके से चार चीजें फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन में आती है। इन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन से इंसान क्या करता है, इनकम कमाता है। कैसे? जिसको हम फैक्टर ऑफ इनकम कहते हैं। इस दुनिया में चार ही तरीके हैं पैसा कमाने के। अगर मैं व्हाइट कमाई की बात करूं, व्हाइट मनी की बात करूं, तो चार ही तरीके हैं। पहला तरीका लैंड। लैंड से आपको क्या मिल रहा है? लैंड से आपको रेंट मिलता है, ठीक है, लैंड से आपको रेंट मिलता है। लेबर को क्या मिलता है? मुझे क्या मिल रहा है parcham classes पे? मुझे वेजेस मिल रहे हैं। मैं काम कर रही हूं यहाँ पे, मैं लेबर हूं यहाँ पे, मुझे वेजेस मिल रहा है, ठीक है। कैपिटल यानी अगर मेरे पास बहुत पैसा है तो मैं उसको इंटरेस्ट पे चढ़ा दूंगी, है ना, मैं उससे इंटरेस्ट की कमाई करूंगी। तो मैंने क्या किया, उसको इन्वेस्ट करके वहां से इंटरेस्ट का पैसा कमाया। चाहे मैंने उसको किसी को लोन में दिया या BANK में जमा करवाया, मैंने इंटरेस्ट की कमाई कर ली। और मैंने मेरे दिमाग का प्रयोग करके, दिमाग का यूज करके मैंने लाभ कमा लिया, प्रॉफिट कमा लिया। इन चार चीजों को फैक्टर ऑफ इनकम कहते हैं। तो सबसे पहले तो क्वेश्चन यही पूछ लिया जाता है, इनमें से कौन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन और फैक्टर ऑफ इनकम है। पूरी दुनिया में यही चार फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है और यही चार फैक्टर ऑफ इनकम है। आप इंडिया में इकॉनमी पढ़ ले, आप यूएस में इकॉनमी पढ़ ले, आप इंग्लैंड में पढ़ ले, आप स्विट्जरलैंड में पढ़ ले, कहीं चले जाएं, पूरी धरती के ऊपर यही फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है और यही फैक्टर ऑफ इनकम है, ठीक है। अब हम इसको BANKING में क्यों पढ़ रहे हैं? मैडम ये प्रोडक्शन की बातें तो जीडीपी में की थी, इसको BANKING में क्यों पढ़ रहे हैं? आपको BANKING का सिग्निफिकेंस बताने के लिए इस टॉपिक को मैं BANKING में बता रही हूं कि जैसे ये BANK नहीं थे तो क्या था। जब BANK नहीं थे तो मेरी जमीन थी, मेरी जमीन थी, उस जमीन को मैंने रेंट पे दे दिया, उस रेंट का पैसा मेरी पॉकेट में आया, मैंने क्या किया, उस पैसे को रख लिया, बस खत्म बात, कहानी यहीं तक थी कि लैंड से पैसा आया और पैसा मैंने मेरे पास रख लिया, वो पैसा किसी दूसरे के पास गया ही नहीं। फिर हमने एक अंकल को बीच में बिठा दिया जिसको जमींदार कहते थे। हमने जमींदार को क्या कहा कि जमींदार भाई, हम ना आपको इतना पैसा जमा करवाएंगे, आप इसको आगे लोन पे दे देना, ठीक है, या हमको जब भी लोन चाहिएगा हम आपसे पैसा ले लेंगे। तो वो जमींदार हमारे लिए एक BANK का काम करने लगा। लेकिन जैसे जैसे अंग्रेजी राज बढ़ने लगा तो भारत के अंदर BANK आ गए और इन बैंकों की वजह से क्या हुआ, मैं आपको BANK का काम इनमें से किसी एक पेयर को लेके मैं प्रूव करना चाहती हूं। समझिए, मैं तीनों पेयर्स को हटा रही हूं, एक पेयर छोड़ रही हूं यहाँ पे, और इनके बीच में मैं क्या बिठा रही हूं, मैं इनके बीच में, दोनों के बीच में BANK बिठा रही हूं। क्या बिठा दिया मैंने, इनके बीच में BANK बिठा दिया। अब क्या हुआ, मेरी लैंड थी, मुझे रेंट मिला, वो जो रेंट की कमाई है मैंने BANK में जमा करवा दी, मैंने वो रेंट का जो पैसा है जो मेरा हंड्रेड रुपीज आया था वो मैंने BANK में जमा करवा दिया। BANK ने क्या किया, ये जो रेंट आया है ये किसी ए नाम के व्यक्ति को लोन में दे दिया। BANK ने क्या किया, ये पैसा किसी को लोन में दे दिया, हंड्रेड रुपीज किसी को लोन में दे दिया, ठीक है, ए नाम के व्यक्ति को किसी को लोन में दे दिया। अब इस ए नाम के इंसान ने फिर से यहां से लैंड खरीदी, इस पैसे का यूज करके फिर से लैंड खरीदी और फिर से उस लैंड को रेंट पे चढ़ा दिया। यहां से उस ए को जो पैसा मिला, मान लीजिए टू हंड्रेड रुपीज या जितने भी मिले, उसने वो पैसा BANK में जमा करा दिया। BANK के पास अब फिर से पैसा आ गया, उसने किसी बी नाम के व्यक्ति को पैसा दे दिया, उसने किसी बी नाम के व्यक्ति को पैसा दे दिया, बी नाम के पर्सन को पैसा दे दिया। उस बी ने फिर से कोई लैंड खरीदी, उसको रेंट पे चढ़ाया और वो जो रेंट की कमाई आई उसको फिर से BANK में जमा कर दिया। BANK ने फिर वो पैसा किसी सी नाम के व्यक्ति, मतलब क्या हो रहा है, इसकी टोपी उसके सर। मेरा पैसा ए को दे दिया, ए का पैसा बी को, बी का पैसा सी को। ये BANK क्या करता है, पूरी इकोनॉमी के साइकिल को कंप्लीट करता है। अगर ये BANK ना होता तो मेरे रेंट का पैसा मेरी जेब में पड़ा रहता, बस खत्म। साइकिल कैसे पूरी होती, और लोगों को पैसा चाहिए तो कैसे निकालता वो पैसा, कहां से कमाता, कहां से लेके आता, मदद कहां से मिलती। तो ये BANK क्या करते हैं, ये कंप्लीट करते हैं साइकिल ऑफ इकोनॉमी को। Bank completes cycle of economy, economy के साइकिल को कंप्लीट करते हैं BANK. क्लियर हो गई? एक तो BANK का सिग्निफिकेंस अपने को पता लग गया, हम एक बार स्लाइड पे चल के देखते हैं। तो ये क्या हो रहा है, इधर लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योरशिप और इधर रेंट वेजेस इंटरेस्ट और प्रॉफिट। ये BANK क्या कर रहे हैं, इसका पैसा उसके सर, और इस तरीके से पूरी साइकिल ऑफ इकोनॉमी को कंप्लीट कर रहे हैं। Bank complete cycle of economy. I hope आपको सिग्निफिकेंस तो समझ आ गया। अब इसके बाद होता क्या है, ये BANK जो है वो कैसे पैसा कमाता है ये समझना। किसी भी BANK के अंदर, BANK क्या है, एक दुकान की तरह है, आप ऐसा समझें। BANK क्या है, एक शॉप है, आप ऐसा समझें बिल्कुल देसी भाषा में, BANK एक शॉप है, BANK एक दुकान है, ठीक है। अब मैं एक दुकानदार हूं, मैं एक शॉपकीपर हूं, ठीक है। आ, मैं ना कोई, मान लीजिए मैं चॉकलेट लेके आई, मैं डेयरी मिल्क लेके आई, मुझे वो डेयरी मिल्क बीस रुपए की पड़ी, मुझे वो डेयरी मिल्क कितने की पड़ी, बीस रुपए की पड़ी। अब मुझे वो बेचनी है आगे, I want to sell that Dairy Milk. अब मुझे वो बेचनी है तो मैं वो बीस रुपए की तो नहीं बेचूंगी ना, इक्कीस की, बाईस की, पच्चीस की, तीस की, मतलब बीस प्लस रुपए की बेचूंगी। क्यों, मुझे भी तो प्रॉफिट चाहिए, बीस रुपए की तो वो मुझे पड़ी है। बिल्कुल इसी तरीके से BANK भी क्या करता है, BANK के अंदर दो तरीके के लोग आते हैं, एक को कहते हैं डिपॉजिटर, क्या कहा जाता है, डिपॉजिटर, जो पैसा डिपॉजिट करने आए हैं, और एक कौन होते हैं, लोन लेने वाले, जो BANK में लोन लेने आए हैं, ठीक है। अब मैं थी डिपॉजिटर, मैंने BANK में सौ रुपया जमा कर दिया, BANK को ये रुपया सौ रुपया मिल गया, और BANK मुझे क्या कह रहा है, हम आपको चार परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट दे देंगे, हम आपको इस सौ रुपए के बदले एक सौ चार रुपए दे देंगे।
यानी BANK ने क्या कहा कि सौ रुपए का एक सौ चार रुपया हम आपको दे देंगे। ये BANK चार रुपए कहां से लाएगा? BANK ने क्या किया, इसी सौ रुपए को आगे किसी लोन लेने वाले को बारह प्रतिशत रेट ऑफ इंटरेस्ट पे चढ़ा दिया। उसने किसी इंसान को क्या कहा कि देख भाई सौ रुपए हैं, लेने तो ले ले, बारह परसेंट ब्याज लगेगा, ठीक है। तो यहां से उसने इसको कितने रुपए दिए वापस, एक सौ बारह रुपए। खर्चा कितना हुआ BANK का, एक सौ चार रुपए। बचा कितना, आठ रुपए। यानी ये जो एट परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट या एट परसेंट बचा, इसी को ही क्या कहते हैं, BANK का स्प्रेड, BANK का प्रॉफिट। स्प्रेड कह दो, BANK का प्रॉफिट कह दो, कुछ भी कह दो, समझ आई। यानी इस BANK की दुनिया में दो ही लोग होते हैं, एक डिपॉजिटर जहां से पैसा आता है और दूसरा लोन लेने वाले जहां से पैसा ज्यादा होके आता है। क्लियर हुई बात? यानी ये BANK क्या करते हैं, BANK डिपॉजिटर का पैसा लेके लोन देते हैं जहां से उनको प्रॉफिट होता है, ठीक। तो इस तरीके से किसी भी BANK की दुनिया चलती है। दुनिया में हर एक चीज कभी ना कभी पहली बार होती है। पहली बार कभी लाइट बनी थी, पहली बार कभी फैन बना था, कभी सड़कें पहली बार बनी थी, कभी टायर पहली बार बना था। तो ये BANK पहली बार कब बने थे उसको देखते हैं। देखिए, सबसे पहले जो BANK बना था आपका, ये वर्ल्ड का फर्स्ट BANK था जिसका नाम था बैंका मोंटे डाई पास्ची डी सिएना। मुझे नहीं पता इसको कैसे प्रोनाउंसिएशन करते हैं, मुझे इसका प्रोनाउंसिएशन नहीं आता, ये कोई इटालियन लैंग्वेज है, बट मैंने अपनी अंग्रेजी के हिसाब से इसको तुम्हें बता दिया, तुम देख सकते हो इसको। इसका हेडक्वार्टर था इटली के अंदर, ठीक है, और ये आज भी एग्जिस्ट कर रहा है। 1472 में ये BANK बन गया था, ये दुनिया का पहला BANK था। अब फिर फर्स्ट BANK वर्ल्ड का जो नॉन एग्जिस्टिंग है, जो आज एग्जिस्ट नहीं करता, वो 1397 में इटली में बना था, मेडिसी BANK. कौन सा? मेडिसी BANK. ये एग्जिस्ट नहीं करता, ये इससे पहले बना था, इस बैंका मोंटे से पहले बना था, लेकिन ये एग्जिस्ट नहीं करता। एग्जिस्ट कौन सा कर रहा है आज भी? 1472 वाला BANK, जिसका नाम ये गंदा सा नाम आप लोग देख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद भारत का सबसे पहला BANK कौन सा बना, इसको समझेंगे। भारत का सबसे पहला BANK बना था हिंदुस्तान BANK. कौन सा BANK बना था? हिंदुस्तान, ठीक है, it's not Hindu, it's Hindustan bank. ये 1770 में बना था, कहां पे? कोलकाता में बना था। अब भारतीयों को पता ही नहीं था BANK क्या होता है, पता ही नहीं था BANK वैंक क्या होता है। इसके बैकएंड में क्या हो चुका था? इसके बैकएंड में 1757 की लड़ाई हो चुकी है, प्लासी का युद्ध, 1764 में बक्सर का बैटल हो चुका है। भारतीयों को एक चीज समझ आ गई थी कि ये इंग्लिश लोग जो हैं, ब्रिटिशर्स लोग जो हैं, ये हमारे लिए अच्छे तो नहीं है, क्योंकि ये तो हमसे युद्ध कर रहे हैं। अब ब्रिटिशर्स ने ही कोई एक नई दुकानदारी खोल दी जिसको BANK नाम दे दिया, और क्या हल्ले मच रहे हैं इसके लिए कि भाई सब लोग अपना पैसा इस BANK में जमा करवा सकते हैं, किसी को लोन चाहिए तो BANK से ले सकते हैं। अब ये सब जगह ये बातें फैल रही है, भारतीयों को यकीन ही नहीं है अंग्रेजों पे कि तुम भी हमारे लिए कुछ अच्छा कर दोगे। इस ट्रस्ट इश्यूज की वजह से अब भारत ने यहाँ पे ये जो BANK बना, हिंदुस्तान BANK बना, पैसे जमा करवाने तो कोई गया नहीं और लोन लेने के लिए लाइन खड़ी हुई है। अब BANK के अंदर जब तक जमा नहीं होगा वो लोन कहां से देगा? BANK छापता थोड़ा ना रुपयों को, अभी हमने देखा। अब जब ऐसे हालात हो रहे थे तो ये जो हिंदुस्तान BANK था ना, ये फेल हो गया, क्योंकि कोई जमा करवाने कोई गया नहीं। और फिर क्या हुआ, जमा जब तक नहीं कराओगे लोन कहाँ से मिलेगा, और ये BANK जो है वो फेल हो गया। अंग्रेजों ने हिम्मत नहीं हारी। अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेजों ने काम को बढ़ाया। अंग्रेज बहुत पेशेंस वाले थे। आप देखो 1600 में भारत आ रहे हैं, 1608 में अपनी पहली इंडस्ट्री लगा रहे हैं और 1757 में जाके पहला युद्ध कर रहे हैं। लगभग 150 साल तक उन्होंने अपने को सिर्फ एनालाइज किया। कितना पेशेंस था उनके अंदर, ठीक है। हम लोग कहाँ किसी को 150 साल जो है वो एनालाइज कर लेंगे। उन्होंने अपनी कमियां ढूंढी है 150 साल में सिर्फ कि भारत कहाँ कहाँ टूट सकता है, ठीक है। तो ये अपना पहला BANK बना था हिंदुस्तान BANK. ये आप देख रहे हो BANK ऑफ हिंदुस्तान 1770 में कोलकाता में बना था। ये भारत का पहला BANK था, इस तरीके की इसकी फोटो थी, ठीक है। तो ये पहला भारत का BANK था। इसके बाद जब भारतीयों को लगा, अंग्रेजों को लगा कि यार ऐसे तो बात नहीं बनेगी, उन्होंने क्या किया, उन्होंने तीन प्रेसिडेंसी BANK बनाए। ये प्रेसिडेंसी BANK क्या होते हैं? प्रेसिडेंसी BANK होते हैं मुख्यालय जो जहां पे इनके हेडक्वार्टर थे अंग्रेजों के, वहां पे तीन BANK बनाए। क्योंकि इनको क्या था कि यहीं पे कमाएंगे और यहीं पे ही बैंकों में जमा करवा देंगे, लंदन की क्वीन को सारी जानकारी हम नहीं देना चाहते क्योंकि फिर वो भी अपना हिस्सा मांगेगी, ठीक है। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने तीन प्रेसिडेंसी BANK बनाए। कहां कहां इनकी प्रेसिडेंसी थी, इस तरीके से ये था बंगाल, ठीक है, ये था मुंबई और ये था मद्रास। इन्होंने तीन BANK बनाए। तीन BANK ये बनाया 1806 में, ये बनाया 1840 में, ठीक है, और ये बनाया 1843 में। ये तीन BANK बनाए। ये BANK ऑफ बंगाल नाम दिया इन्होंने, ठीक है, यहाँ पे नाम दिया BANK ऑफ मुंबई और इसको नाम दिया BANK ऑफ मद्रास। अब एक बात आप लोग ध्यान से सुनेंगे, इनको प्रेसिडेंसी BANK क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये तीनों जो है ये इनके हेडक्वार्टर में बने हैं, इनकी प्रेसिडेंसी में जहां इनका गवर्नर बैठता था। 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में आपने देखा होगा ना कि तीन अलग अलग गवर्नर है, governor of Bengal, governor of Bombay, governor of Madras. 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में क्या कह दिया था कि जो ये बंगाल का गवर्नर है ये सुप्रीम होगा और ये इन दोनों को कंट्रोल करेगा, है ना। तो तीनों जगह गवर्नर बैठते थे, इसीलिए इसको तीन प्रेसिडेंसी कह रहे हैं। और यहाँ पे तीन BANK बने तो इसको हमने प्रेसिडेंसी BANK नाम दे दिया। 1806 में ये जो BANK बना था इसका नाम क्या रखा था? BANK ऑफ कलकत्ता रखा था। पहले BANK ऑफ कलकत्ता रखा था, ठीक है। इसका नाम कब बदला? 1809 में इसका नाम बदल के BANK ऑफ बंगाल किया है। मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बंगाल बता दिया वैसे ही, पर इसको याद रखना 1806 में इस BANK को कलकत्ता BANK नाम दिया था, 1809 में इसका नाम बदल के BANK ऑफ बंगाल किया। अब BANK ऑफ कलकत्ता का नाम ही BANK ऑफ बंगाल कर दिया था, ठीक है। तो 1840 में मुंबई और 1843 में मद्रास वाला BANK बन गया। अब सेम काम यहाँ। अच्छा, यही तीन जगह क्यों बनाया? क्योंकि यहाँ पे तीनों की जगह पोर्ट सिटी है। ये क्या है? ये पोर्ट सिटी है। बड़े बड़े बंदरगाह लगते हैं, पोर्ट्स लगते हैं। सामान आता था इंग्लैंड से, यहीं पे ही चला जाता था, यहीं पे ही पैसा जमा हो जाता है। मतलब सारी डेवलपमेंट इन्हीं तीन क्षेत्रों में आप देखोगे। और यही वजह है ये आज भी महानगर है, मेट्रोपॉलिटन सिटी है, बॉम्बे, चेन्नई और ये कैलकटा, है ना, दिल्ली, दिल्ली क्यों? मुगलों के समय में दिल्ली पनपता है, जब कैपिटल बनती है दिल्ली जो है ट्रेडिंग सेंटर बना बड़ा, तब जाके दिल्ली कहीं ना कहीं मेट्रोपॉलिटन एरियाज के अंदर आने लगा। वहां की भी डेवलपमेंट बहुत पहले हुई, पर ये डेवलपमेंट अंग्रेज ही करके गए थे। इस वजह से आज भी ये जो है बहुत सारे और देशों से, बहुत सारे और राज्यों से, बहुत सारी और सिटीज से बहुत आगे है, क्योंकि इसकी डेवलपमेंट कब से शुरू हो रही है आप देख लो। पहला कॉलेज कैलकाटा में बन रहा है, पहली सुप्रीम COURT कैलकाटा में बन रही है, यानी ये सब काम पहले से ही हो रखे हैं, इसीलिए ये आज मेट्रोपॉलिटन सिटीज कहला रही हैं। तो ये तीन BANK बना दिए, BANK ऑफ कलकत्ता, ठीक है, यानी BANK of Bengal, BANK of Mumbai और BANK ऑफ मद्रास। अब ये तीनों BANK भी इनके बहुत अच्छे नहीं चले, क्योंकि लोगों को इन पे विश्वास ही नहीं था कि ये कुछ अच्छा कर देंगे। जमा करवाने कोई जा नहीं रहा है, लोन लेने के लिए लाइनें लगी हुई है। ये BANK फिर बर्बाद हो गए। अब अंग्रेज बेचारे थक गए हैं। अंग्रेजों ने क्या किया, 1860 में एक कानून बनाया जिसका नाम था जॉइंट कंपनी एक्ट। क्या कानून बनाया? Joint company act. इस जॉइंट कंपनी एक्ट के अंदर क्या लिखा गया 1860 के इस कानून में? ये लिखा गया कि भाई जितनी भी कमजोर कमजोर कंपनियां हैं उनको मर्ज करके आप एक बड़ी कंपनी बना सकते हो। अंग्रेजों के दिमाग की बत्ती जली। उन्होंने क्या किया 1921 में, 1921 में इन तीनों BANK को मिला दिया, इसको, इसको और इसको, इन तीनों BANK को मिला दिया और एक नए, नया BANK नाम दे दिया। क्या नाम दे दिया? इंपीरियम BANK ऑफ इंडिया। क्या नाम दे दिया 1921 में तीनों को मिला के? इंपीरियम BANK ऑफ इंडिया के। अब तो ये एक बड़ा BANK बन गया, अब शायद ये चल जाए, इसमें लॉस नहीं होगा। इंपीरियम BANK ऑफ इंडिया ये इसको नाम दे दिया। ये इस इंपीरियम BANK के कितने कितने BANK जुड़े हुए हैं इस BANK में? तीन bank, bank of Bengal, bank of Mumbai, bank of Madras. ये तीन BANK जुड़े हुए हैं इस इंपीरियम के अंदर, ठीक है। जब ये इंपीरियम नहीं है, ये इंपीरियल है। क्या है ये? इंपीरियल, ठीक है, इंपीरियल BANK ऑफ इंडिया। इस BANK को 1955 में जब अंग्रेज चले गए थे 1947 में, तो इस BANK को इंडिया का, ये BANK इंडिया क्या हो गया, और 1955 में इस BANK को क्या नाम दिया? स्टेट BANK ऑफ इंडिया। तो अगर आपसे कोई पूछ ले कि एसबीआई को पहले किस नाम से जानते थे? इंपीरियल BANK ऑफ इंडिया। कितने बैंकों का मिक्सचर है इसके अंदर? तीन बैंकों का। कौन से तीन BANK, ये हमने देख लिया। अच्छा, एक क्वेश्चन इनका क्रोनोलॉजी के बारे में पूछ लेते हैं, पहले कौन सा बना, दूसरा कौन सा बना। तो जो सबसे ऊपर है बंगाल, पहले बंगाल बना, फिर फिर बॉम्बे आता है, बॉम्बे बना, सबसे नीचे मद्रास है, लास्ट में मद्रास बना, ठीक है। इस तरीके से इनकी लोकेशन के हिसाब से आप इनको याद कर सकते हो। फिर एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि पहला नॉन प्रेसिडेंसी BANK कौन सा बना? ऐसा BANK जो इन प्रेसिडेंसी के अलावा कहीं और बना था, मतलब जहां पे इनका कोई गवर्नर नहीं बैठा। पहला नॉन प्रेसिडेंसी BANK कौन सा था और वो कब बना, मतलब इन हेडक्वार्टर से परे। ये BANK बना था 1865 में, इलाहाबाद BANK. कौन सा था? इलाहाबाद BANK बना था, इलाहाबाद BANK.
ठीक, ये पहला नॉन प्रेसिडेंसी BANK कहलाता है। इलाहाबाद में बना था 1865, जिसको आज के दिन प्रयागराज कहते हैं। 1865 Allahabad bank first non presidency bank बना था। हम यहाँ देख लेते हैं एक बार स्लाइड। ये आप देख पा रहे हो बंगाल, बॉम्बे और मद्रास वाला रीजन यहाँ पे बना दिया था एक BANK 1806 में, बाद में 1809 में उसका रीनेम किया, पहले कोलकाता नाम रखा फिर बंगाल नाम रखा, ठीक है। फिर ये बॉम्बे के अंदर 1840 में BANK ऑफ बॉम्बे बना और मद्रास के अंदर 1843 में BANK ऑफ मद्रास बना। हमने देखी ये बातें। BANK ऑफ कैलकाटा 1806 रीनेम किया 1809 में BANK ऑफ बंगाल, 1840 बॉम्बे, मद्रास 1843 और जॉइंट कंपनी एक्ट आ गया 1860 के अंदर, ठीक है। ये बातें हमने देख ली। अब इसके बाद क्या होता है, इन तीनों प्रेसिडेंसी BANK को हम लोगों ने मर्ज कर दिया, ठीक है, मर्ज किया 1921 में और नाम क्या दे दिया, इंपीरियल BANK ऑफ इंडिया, ठीक है। और इसी को ही 1955 में हम स्टेट BANK ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं, वो आप देख रहे हो, ठीक। तो ये स्टेट BANK ऑफ इंडिया की कहानी थी। अब और कौन सी बातें हमको जाननी है। अब देखो इसी बीच जब ये सारी मशक्कत चल रही थी तो अंग्रेजों ने और भी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए। जैसे जब इतना ज्यादा BANK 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 हो रहा था तो भारतीयों के दिल में भी ऐसे हो रहा था, यार कुछ तो बात पाएगी इन बैंक्स में, क्यों ना हम भी ट्राई करें। और बहुत सारे इंडियन इकोनॉमिस्ट भी बनने लगे थे, उनको इनकी रेलेवेंस समझ आने लगी थी। धीरे धीरे इंडियंस के दिमाग में भी बैंकिंग का असर होने लगा। तो first partially managed Indian bank बनता है। पार्शियली मैनेज्ड इंडियन BANK का मतलब क्या है, ये आधा पार्शियल तो अपना था, यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट का था, ब्रिटिश इंडिया का था, और पार्शियली लंदन की गवर्नमेंट का था, ठीक है। Partially, first partially managed Indian bank कौन सा था, ये था ओध कमर्शियल BANK. पार्शियली मतलब आधा, आधा से ओध याद रखेंगे, ओध कमर्शियल BANK कौन सा था, ओध कमर्शियल BANK, ठीक है। ये कब बना है, ये आपका 1881 में फैजाबाद में बना है। क्या? फैजाबाद में बना है। फैजाबाद कहाँ है आज के दिन, जिसको अयोध्या कहते हो, रामलला का जन्म, फैजाबाद यानी यूपी, ठीक है। ये first partially managed Indian bank था। फिर first completely owned Indian bank कौन सा था, जहां पूरा पैसा अपना लगा था, यानी ब्रिटिश इंडिया का लगा था। First completely owned Indian bank था, ये था पंजाब नेशनल BANK, जो 1894 में लाहौर में बना था। कहां बना था? 1894 में लाहौर में, जो आज के दिन पाकिस्तान के हिस्से में है, ठीक है। फोर लाहौर ऐसे याद रखेंगे। तो हम एक बार स्लाइड्स देख लेते हैं। तो क्या बताया हुआ है कि first partially managed Indian bank जो है वो ओध कमर्शियल BANK बना था फैजाबाद यूपी के अंदर 1881 में, ठीक है। First completely owned Indian bank Punjab National Bank Lahore, ये कि, इसका क्रेडिट किसको जाता है? लाला लाजपत राय को। किसको? लाला लाजपत राय जी ने ये BANK बनवाया था, ठीक है। तो बचपन में करते थे ना, लाला जी ने केला खाया, तो यहाँ याद रखेंगे लाला जी ने BANK बनवाया, ठीक है। फर्स्ट स्वदेशी, स्वदेशी जब मुहिम चल रही थी, आप मॉडर्न हिस्ट्री में देखोगे तो लोगों ने क्या किया था, भारतीयों ने, मतलब कि उस समय तो जो है वो स्वदेशी वाला आंदोलन इतना ज्यादा जोर शोर से नहीं चला था, वो बाद में जब गांधी जी आएंगे वो स्वदेशी चलाएंगे, पर उससे पहले ही स्वदेशी BANK, स्वदेशी BANK का मतलब क्या है, ये एक ऐसा BANK था जिसके अंदर भारतीयों का पैसा जमा हो रहा है, जिसके अंदर भारतीय स्टाफ है, जिसके अंदर सब कुछ भारत का था। ये पहला स्वदेशी BANK था, ये सेंट्रल BANK ऑफ इंडिया था, 1911 में मुंबई में खुला था। ठीक है, अब एक ऐसे BANK का नाम बताओ जिसका उद्घाटन महात्मा गांधी ने किया, जिसका रिबन महात्मा गांधी ने काटा, इनॉग्रेशन महात्मा गांधी ने किया, BANK inaugurated by Mahatma Gandhi. ये 1919 जलियांवाला हत्याकांड याद रखना, 1919 यूनियन BANK ऑफ इंडिया इसका नाम था और ये मुंबई में बना था। फिर एक क्वेश्चन ये पूछ लेते हैं कि ऐसे BANK का नाम बताओ जिसकी ब्रांचेस सबसे पहले फॉरेन में खुली थी। ठीक है, जिसकी ब्रांचेस सबसे पहले, first overseas bank of India, ऐसे पूछ लेते हैं, first overseas bank of India, एक ऐसे BANK का नाम बताओ जो जिसकी ब्रांचेस सबसे पहले विदेशों में खुली थी। ये कौन था? ये था BANK ऑफ इंडिया। नाम क्या है इस BANK का? BANK ऑफ इंडिया, BOI। अब इसके बारे में ध्यान से समझोगे, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। देखो ये जो BANK है ना, 1806 में, 1906 में ये मुंबई में बन गया था, यानी इंडिया में ये कब बना? 1906 में मुंबई में बन गया था। इसकी पहली ब्रांच कहाँ खुली? इसकी पहली ब्रांच लंदन में खुली, और लंदन में कब खुली? 1946 में खुली। तो अगर आपसे कोई पूछे कि ये BANK ऑफ इंडिया कहाँ बना था, मुंबई 1906 में बन गया था, पर इसकी पहली ब्रांच लंदन में 1946 में खुली है। ठीक है, तो ये पूछ लेते हैं ऐसे कि first overseas bank of India कौन सा था? BANK ऑफ इंडिया 1906 में मुंबई में बना है और फर्स्ट ब्रांच लंदन में इसकी 1946 में ओपन हुई है। ठीक है, तो ये थी BANK के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सी बातें जिसके बारे में हमने डिस्कस किया। ठीक है, तो अब हम कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं। First non presidency bank of India कौन सा था? याद करो, जो प्रेसिडेंसी से बाहर खुला था, हेडक्वार्टर में नहीं था। Allahabad bank, state bank of India, Punjab national bank या सिंध ओवरसीज BANK. तो हमने देखा 1865 में पंजाब नेशनल BANK खुला था। 1865 इलाहाबाद में पंज-, ये इलाहाबाद BANK खुला था। ठीक है, सॉरी पंजाब नेशनल BANK नहीं, इलाहाबाद BANK खुला था 1865। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है? Which of the following is a factor of production. इनमें से कौन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है? हमने देखे ना factor of production and factor of income, तो इनमें से कौन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है? लैंड, लेबर, मशीन या ये सभी? तो आंसर क्या आएगा? ये सभी, लैंड भी, लेबर भी, मशीन भी और एंटरप्रेन्योरशिप भी। तो आंसर क्या आएगा? डी। आंसर क्या आएगा इसका? D, all of the above. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर 3, फर्स्ट स्वदेशी BANK ऑफ इंडिया कौन सा था जिसके अंदर सब कुछ भारत का था? Central bank of India, state bank of India, Punjab national bank of India या Oudh commercial bank of India. तो हमें पता है, हमने पढ़ा था 1911 में ये बना था स्वदेशी BANK, कहाँ पे? मुंबई में बना था ये सेंट्रल BANK ऑफ इंडिया, ठीक है, सीबीआई कहते हैं सेंट्रल BANK ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, जितना भी ज्ञान आपने मुझसे सीखा उसका यूज करें और इस क्वेश्चन का आंसर बताएं। Name the India's first bank, State Bank of India, Reserve Bank of India, Hindustan Bank of India या Oudh Commercial Bank of India. तो आपको कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करना है, मैं चेक करूंगी कौन सही बोल रहा है कौन गलत बोल रहा है। आई होप आप लोगों को इस सीरीज का फायदा हो रहा है। कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का कमेंट कीजिए और फिर हम BANKING को आगे बढ़ेंगे कि क्लासिफिकेशन कैसे होता है इन BANK का, स्मॉल BANK कौन सा होता है, small finance bank, payment bank, Mudra bank, इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। So thank you so much, take care, bye bye.